तकनीकी प्रगति के साथ लोगों का जीवन बहुत सहज हो गया है। हालाँकि भविष्य में जीवन कठिन और कष्टों से भरा होने वाला है। ऐसा इसलिए है क्योंकि तकनीकी प्रगति के कारण पर्यावरण में खराबी और प्रदूषण हो रहा है। मनुष्यों के आराम से अधिक मात्रा में कचरा पैदा होगा जिसे पुनर्विनीकरण नहीं किया जा सकता और यह पर्यावरण के लिए हानिकारक हो सकता है। आश्चर्यजनक रूप से यह आराम भविष्य में समस्याओं को जन्म देगा। पर्यावरण को बचाने की ज़रूरत है। उदाहरण के लिए, जब आप plastic के दूध के Packet खरीदते हैं तो आप एक छोटा कोना काट लेते हैं, दूध निकाल लेते हैं और Packet को फेंक देते हैं। हर कोई केचप पाउच से भी एक छोटा सा कोना काट लेता है और केचप निकाल लेता है। पैकेटों के बड़े हिस्से को पुनर्विनीकरण किया जा सकता है और landfill, सड़कों आदि के लिए उपयोग किया जा सकता है। हालाँकि छोटा टुकड़ा महत्वपूर्ण नहीं लगता है और उसे फेंक दिया जाता है। यह कोई मामूली बात नहीं है। हैरान हो गए? कुछ महीने पहले कर्नाटक भाजपा की अध्यक्ष Tejaswini Ananthkumar ने कहा था कि यदि आप दूध के Packet से कटे हुए सभी छोटे टुकड़ों को इकट्ठा करते हैं तो यह 50 lakh टुकड़ों के बराबर होगा। वोह, इतने सारे टुकड़े बस बर्बाद हो जाते हैं क्योंकि उन्हें पुनर्विनीकरण नहीं किया जा सकता। इससे पर्यावरण और हमारे स्वास्थ्य को भी नुकसान होगा। इन टुकड़ों को इकट्ठा करना हमारी ज़िम्मेदारी है। LDPE से बने दूध के Packet या पाउच, जो एक प्रकार का plastic, पुनर्विनीकरण किया जा सकता है और सड़क, landfill आदि बनाने के लिए उपयोग किया जा सकता है। इस प्रकार के plastic का पुनर्चक्रण के दौरान उच्च तापमान पर संकुचित किया जाता है। छोटे टुकड़ों को पुनर्विनीकरण नहीं किया जा सकता क्योंकि वे फिट नहीं होते और उन्हें फेंक दिया जाता है। पर्यावरण को बचाने की ज़रूरत है।
याद रखें, यदि आप दूध के Packet या पाउच से एक छोटा टुकड़ा काटते हैं तो उसे एक तरफ रख दें, सामग्री को बाहर निकाल दें और छोटे टुकड़े को वापस बड़े Packet में डाल दें, तभी इसे Recycle किया जा सकता है और पर्यावरण को बचाया जा सकता है। या दूसरा सबसे अच्छा तरीका यह है कि Packet के आर पार एक क्षैतिज रेखा काट दी जाए और छोटे पीस को बड़े वाले पर लटका दिया जाए। छोटे टुकड़े को अलग ना करें, बस Packet को एक स्लिट करें और खोल दें और सामग्री को बाहर निकाल लें। हमारी सावधानी पर्यावरण और हमारे स्वास्थ्य की रक्षा करने में मदद करेगी। पर्यावरण को बचाने के लिए कृपया याद रखें कि केवल Packet को काटें या छोटे पीस को वापस बड़े में डाल दें।